नमस्कार, City News मुझदफरपुर में आप सभी दर्शकों का स्वागत है मैं हुडियागर और आप देखने हैं शेहर का नमबर वन चैनल City News मुझदफरपुर और खबरों के और बढ़ने से पहले आई एक नजर डाल लेते हैं आज की सुर्कियों पर हेडलाइन के प्रायोजक है जीनियस क्लासेज क्याब और अनर्सी की विरोध में विवी संगच्चनों के बैनर तले एक साथ सरक पर उतरे समनाले में घिराव कर किया परदर्शन मंगरवर्टिरात माधरपुर सुस्ता में सराफ़ा विर्षाय की किगई गोली मार्कट हत्या की विरोध में जिले भड में बंद रही सराफ़ा दुकाने क्याव और अनर्सी के विरोध में गुडवार को अहुत बिहार बंद को सफल बनाने के लिए मुझापर बहुते पपु यादव केंद और राज सरकार पर बर्श लेकर आत्रोशित विद्राती परिशत के छात्रों ने अन्रस्केवी में किया परदर्शन और अब खबडे विस्तार से क्याव और अनर्सी की विरोध में विभीन संगठन के बैनर तले एक जूठ हुए लोगों ने नगर में परदर्शन कर समानाने का घेराओ किया नागरिक्ता संशोधन कानून की विरोध में सन्विधान बचाओ तहरीक के बैनर तले जुलुष की शकल में बैंक रोड, धरमशाला, मोतजिल, तिलक मादान, टावर चौक, कंपनी बाग होते हुए समानाले परिसर में साक्रो परदर्शन कारियों ने धरनात परदर्शन क कारियों की मुख्य मांग, NRC और CAB को केमर सरकार वापस ले, इसका ग्यापंज राधिकारी आलक रंजन घोस को सौपने के बाद, शांतिपुन में तरीके से निकला यह मार्च समाप्त हुआ देखिए आज हम लोगों ने मुझफर पूर में शांतिपुन मार्च हम लोगों ने जो निकला है उसका उद्देश यह है कि NRC, A.C.A.B. जो काला कानून पुरी तोर से जो है RSSBGP की सरकार जो अमिस्दान एन मोदी की सरकार ने लागू किया है इस के हम लोगों ने इसके विरूद है क्योंकि यह काला कानून एका है जो हिंदुस्तान में पहले से मुसलमान रह रहे हैं सिर्फ एक जाती विशेस की लिए नहीं है सिर्फ मुसल्मानों के लिए नहीं है ये सारे लोग जो है सांतिपुन पर दशन कर रहा है क्योंकि रोजगार देने की बात थी रोजगार की बात तो हो नहीं रही है शिप बात हो रही है तो हिंदू मुस्लिम को लड़ाने की बात हो रही है इसलिए काला कानून को वापस करने के लिए हम लोगों ने हजारों की सं जागरिक थे हैं और इंशालला हमेसा रहेंगे उसके बाद से हम लोगों ने अलोक रंजन जी जो हमारे माननी है यहां के यह मौद हैं उनके हम लोग समख दिये हैं कि आप जो है हमाले मेंडम को आप डीम साथ के अपने मादम से जो है किन सरकार को भेजे आए काला कानून वा जो हां पे मुसल्मान हैं यहां से हिंदुस्तान से जो मुसल्मान गया आजाजी के बाद भारतिये मुसल्मानों की बात क्या कैब में कहीं है नहीं बारतियों मुसल्म नहीं है पकिस्तान में मुसलिम अलफसंशक है बंगलादेश में मुसलिम अलफसंशक है क्या अफगानि परतारित किया जा रहा है उनको ये गवर्वर्मेंट सिटिजिंजिब देगी, ठीक है, तो आप बताएं, आप बताएं, बलुचिस्तान की बात नहीं है, अभी आपने बलुचिस्तान की बात, नोंगर मदीजी कहते हैं, बलुचिस्तान में उनके साथ हक तल्फी होती है, ठी उनको फिर आप क्यों लाएंगे फिर कैप के तहट हैं, आप बोल रहा हैं कि गहर मुस्लिमों को सिर्फ मीलेगा, मुस्लिम भाईयों को इसमें इसमें नहीं मिलेगा, तो आप ये हक तल्फी नहीं करना है, आपका काम है ऐसे प्राइम मिनिस्टर और अप काम है अज़ प्र रहे रहा हैं और एक जमात को छाड़ दियां है, आप मुस्लमान को छाड़ दिया है, तो आप सब को लीजिये और तो सब के लिए हटाइए मंगलवार की रात दुकान बंद कर घर जाने के क्रम में मन्यारी थाना छेत्र की माधूपुर पंगित चौह के समीप लूट की दोरान आघुशन मेवसाई राजकिशोर सहा की गोली मार कर हत्या कर दी गई काजी महमुद पूर थाना छेत्र के साधपुरा निवासी राजकिशोर सहा की माधूपुर हाट में आघुशन की दुकान है वेवसाई की हत्या की सुषना पर ब्यस्पी पश्चमी क्रिश्न मुरारी परशाद प्रमपुरा थाना ध्यक्ष विशुनात राय अस्पताल पहु पेठिया चौक जो की माधुपुर जंतरगत है वह बनकार परसा जोलेश का दुकान है दुकान को बंद करके आ रहे थे इनके पस बाप बेटा थे नहींके बेटे का नाम राजु साथ में ही आ रहे थे जावी तक जनकारी में लिए है कि इनके पस सिफ चावी था चोटा से बेटे के बेटे के पास 7800 रखी था अपरादी ही ने आया है और उन्होंने काहा कि हमको समान देडी चावी में ले लिया है चावी के लुग बाइड था चोटा सब्सक्रिया और दिया उसमें क्रेडिक कार्ड और अधार कार्ड भी होने का बताई गई गया इनके द्वारा कुलुला करिया धोलूट की वरन आपना ही जारा है और प्रफूलिस्टिय हुआ है जोकी बोली इनको लगा है बाह में दाहिना बाह का बोज़ लगी है पाह में पूरी लगने से इनको समय को अस्पतार नहीं ले जाया जा सका, उन्होंने बताया कि इस इनको मदद नहीं करपाई, पुलीस को तुछना मुली फिलिसको पहुंची मिशीन नहीं कही आना जगा पहुंची गया थिकिसे प्रावर अस्पतार में गया, फिर वहां रहे किसी जगा चलेगे सदार सबस्पतार प्राट उसमारी है, फिलाल गतना हुई है, वड़ी घटना है, लोग जो वहां के जो अपरादी है, उसक अपराधी है, जिसने भी घटना में इससा पता कर लिया है, और भी इनके मदद लेंगे, वहाई उनके बेटे रहें उसकार में मन्यारी के शरापा विवसाई की हत्या की ग्रोध में जिले के शराफा विवसाई की ग्रोध में की शरापा विवसाई की अपने की बंद कर दिया वीथ पर्देशम कर माखंसाद चौक पर किया वेपारियों की माग है कि परसासन उन्हें जब तक सुरक्षा महया नहीं कराता है तब तक सभी स्वन बेवसाई अपने दुकाने बंद रखेंगे। वहीं दुकानदारों का कहना है कि अगर परसास्तन उन्हें सुरक्षा नहीं दे सकती है तो उन्हें आम्स लाइंसेंस दे जिससे की वे अपनी सुरक्षा स्वेंग कर सके। पर मांग है कि हमें सुरक्षा मुहिया कराया जाएं। क्या हमें सुरक्षा देना सरकार का दाई तो नहीं बनता है। हम वैपार करें या अंदोलन करें हम नेता हैं। कि हम यहां रोड पर बैठके अंदोलन करें। हमें वैपार करना है। सरकार उस वैपार करने के लिए महौ आपने प्रिवार का कर्चा चला है color हमें इसके लिए हista कर रहें हम इसके लिए भोट देचे लेगिन क्या इसी दिन के लिए हम भोट देते हैं कि हम लोगो है अपना दुकान बंद करके इस तरह से जिंदाबाद मुर्दाबाद करे आए दिन लगातार बेपसाईयों के उपड़ा हमला हो रहा है, उसको लूटा जा रहा है, खास तोर परसोन बेपसाईयों को सौट टार्गेट देखा जाता है, अपरादी बेखौप है, परसासन का उनको डर नहीं है, ये परसासन की जिम्मेदारी बनती है, और सासन इस पर गौर करें, इस पर निर्देश पालन करें, कि समाज के बीच में जो बेवसाईय है, उनको सौरक्षा मुहिया हो रहा है कि नहीं, परसासन चुस्त नहीं है, परसासन सुस्त है, इस मामले में पूरा बेवसाई हदपरभ है, और रोट पे खरा अंदुलन कर रहा है, ये सरका को देखना चाहिए, सरकार जो है सुस्त बठी है, कि बेवसाईयों का जो लालन पालन होना चाहिए, बेवसाईक से जो हमारा परिवार पलता है, वो आज परिवार के भी बच्चे रोट पर आ गये हैं, हम से जो जूरे हुए लोग हैं, जिससे हमारे दुकान में, हमारे पर प्रतिष्ठानों को बंद करके, कल भी बंद रखेंगे, और कल मैं हम लोग प्रसासन से मिलेंगे, अपनी व्यथा को रखेंगे, अगर सुरक्षा देने में सासन और प्रसासन असफल हुई, तो हम लोग अपने प्रतिष्ठानों को बंद करके, अपनी चाभी को प्रसासन क कि इस बात को रहा कर कि तरह बर चर्चा चला लेकिन यह फाइलों में कि बद्दाव करा जाएगा पर बाकी में और हम में क्या तर आ जाएगा क्याब और नर्सी के विरोध में गुडवार को आहुत बिहार बंद को लेकर पुर्वसांसत पपुयादब बुद्वार को मुझदफर पर पहुचे उन्होंने NRC का विरोध करते वे कहा कि परदेश की 11 करोड 33 लाख लोग परचान नहीं भरेंगे उन्होंने कहा कि 3 लाख 67,000 करोड रुपया सरकार को चाहिए क्याब लागू करने के लिए मैं आज सबसे बरा डिमांड कर रहा हूँ बिहार की लोगों को बिहार का कोई 11 करोड 33 लाख लोग नर्सी के तहट अपना परचा नहीं भरेगा मैं चुनोती देता हूँ जिसको उकाद है वो बिहार में नर्सी लागू करके दिखा देगा अब लागू करो एक भी हम परचा नहीं भरेंगे किसी भी किमत पहला दूसरा बंजारा चार करोर बिना जमीन और कागज के अनसोचित जाती 67% बिना कागज और जमीन के और अत्यन पिछले में कुछ जाती बिना कागज और जमीन के क्या आप इन सब को कैम्प में डालोगे तीन लाख सरसथ हजार करोर रुपया इनको चाहिए सिर्फ कैम्प सुरू करने के तीन लाख सरसथ हजार करोर आलू साथ रुपया टमाटर 200 रुपया दूद 3 रुपया बर गया दाल सबसे मागा इन मागाईयों को दिखभरमित करने के लिए और GDP को क्या चर्चा नहों एकनोमी पे और जब मारास्था सरकार इसके हाँ से चली गई तो नफरत पहला करके जारखन चुना जीतने के लिए इन्हों इन्होंने पूरे देश को जला दिया पूरा नॉर्थ इस्ट है पूरा नॉर्थ इस्ट चैना के गोद में बैठ कर दिया जो चैना चाहती थी वह अमित साजी ने कर दिया जो पाकिस्तान चाहता है कस्मीर में हम आमित साजी ने कर दिया जालिया वाला बाग से भी बत्तर श्थिती थी जामियां और एम्यू में जालिया बाला बाग जन्रेनल डायर और यहां का अमीद साजी जन्रेनल डायर क्या फर्ट संबिधान बड़ा की पाटी बड़ा यह जानना चाहता है देश संबिधान बड़ा की सक्ता बड़ा संबिधान बड़ा की कुर्शी बड़ा संभिधान बड़ा की भोट बड़ा उधर अयापुर में जलाई गई बीए की छात्रा के मामले में पप्पु यादर ने कहा कि उनका आने का मतलब किसी को बचाना नहीं था बैकि बेटी को इंसाफ दिलाने की भावरा से यह यहां पहुचे थे मुझे नहीं पता था यह बच्ची किस जाती और समाज के लोग हैं मैं भगवान और बच्चे की सोगंद खा के कहता हूँ मुझे नहीं पता था कि राजगीर में जो बच्ची है किस जब मैं जाता हूँ तो अपनी बेटी के दृष्टी से जाता हूँ मेरे सामने मेरी बेटी होती है जो लोग गंदे हरकत करते हैं ना वो अलवाई को कमजोर करता है वो बेटियों के सम्मान को कमजोर करता है मैं स्पीडी ट्राइल के लिए कोट जाओंगा कि आप इस पूरे बिहार के बच्ची का स्पीडी ट्राइल हो कल इसी लिए पूरा बिहार बंद हमने किया और 25 पार्टी सभी साथियों ने सपोर्ट किया हम लोग एक हैं बच्चियों के सवाल पर और देश की एकता और संविधान बचाने के सवाल पर पुलिस पर कोई करवाई नहीं हुई इस मामले में सर कब करवाई हुई और या पूर्थाना तिन गटना है जबर कम करवाई हुई इसके पहले हाई तोबा क्यों नहीं मची थी पप्पू यादब के जाने के बाद ही क्यों हो कम करवाई हुई और हम मेरा सवाल है दितिस जी आप से क्या आपका सुशासन यदि आप दिनेश सिंग का होटल आप दंद नहीं कर सकते हैं और दिनेश सिंग और MP पर करवाई नहीं करने की हिम्मत है तो फिर आज के बाद सुशासम की चर्चा करना बंद कर दीजिए आप कम्प्लिक टूप से इस्तमाल करते हैं अपने सत्ता के लिए और पीक एंड चूच करके आप फेश बचाते हैं कल एक स्वर्म देवसाई की भी हत्या हो गई कल स्वर्म देवसाई की हत्या लप्फोने की उसके लिए रोड जाम क्यों नहीं हो आज हमारे एजेंडे में हमारे पारटी की लोगों का पीस है केंडल मार्च है इसी बच्चियों के सवाल पर स्वर्म देवसाईयों के सवाल पर कब मजब परपूर मुक्त होगा आप राद्यों से क्योंकि नरोना बलतकार केस को पप्पु यादब अब सीधा देखेगा मैंने चुनोती मिलिया है सेल्टर हाउस जो चुनोती मिलिया था तो अब नरोना बलतकार केस को भी पप्पु यादब चुनोती मिलिया हम जिन्दा जब तक रहेंगे तब तक नौरोनक उस बच्ची की को इंसाफ के लिए हम लड़ेंगे और मुझे पता है मैं मुझे से सिभी आई पूछी ही नहीं मुझे पता है कि किसके किसके घर में उस बच्ची को परोसा गया पपु यादम जिले में बढ़ते अप्राज के मुद्य पर नितिश कुमार पर भी जम करने साना साधा नितिश कुमार जी से मेरा सबसे पहले है कि आप पॉर्म की चिठी किसको लिख रहे हैं जब सरकार में दोनों जगह आप हैं तो यह जंता को धोखा आप क्या दे रहे हैं हाँ जब आपके मिता बलतकार में इंवल्व है अभी तक भगाव वह आप गिरफ्तार नहीं कर पाए बिदाय के अबकि हां सेल्टर हॉस में लगभग आपके नहीं कर पाएं कि आप के हां दिने सिंघ के आप नौमनेशन में आते हैं यहां पर आप MLA बनके लेकिन जब बेटी जल जाती है और बेटी का बलतकार होता उसके पहले एक बच्ची को छोटी मासुम बच्ची को मार दिया फिर उसी एक दिन के बाद बच्ची का बलत को जला दिया फिर अभी गैंग रेप हुआ तो जब MLC के नमनेसम में आप आते हैं और बच्ची को जलाने में और बलतकार के बाद जाने में आपके पेट में दरद क्यों होता है सुसासन के बारे में हमारी एक बात समझ है नितिस बाबुजी कि MLC के घर में है दारू का बोतल रखा हुआ था तब सील हो गया था और आपने जेल भेज दिया था मजब परपुर में एक MP और एक MLC के होटल में दारू पकराया और उसके बाद दारू के बेपारी पकराये आपने अभी तक दिनेज सिंग और उस MP पर कारवाई नहीं की होटल सील नहीं हुआ अफार लौज नहीं हुआ क्या करेंगे अब जब घर में पकराया तब नहीं हुआ क्या करेंगे कोट में इस बात को हम रखेंगे और पुरी की पूरी बचाने में लगी वी हो पांच लाग रुपया बचा है तो इस मामले को हम शराब का जो बहत सल रहा है उसमें इस मामले को भी मैं लाओंगा इस मामले में सर कुछ पत्रकार लोगों ने इस्पी से बात करना चाहा तो इस्पी ने सीधे उन लोगों मैं वही कह रहा हूँ कि प्रसासन सासन पूरी तरीके से दिने सिंग को बचाने में लगा हूँ मैं चार बात आपको कह रहा हूँ पहला कि जब बच्ची जली थी तो पहला आदमी था कि रात के दो बच्च के चालिस मिनट पर हम उसे हस्पिटल में मिलने वे और सुबह सारे साथ आठ वजे हम स्वास्त मंत्री से मिले और मिल करके स्वास्त मंत्री से मैं अपने सामने मेडिकल सुपिटर्नेंट से फोन करा कर उसकी दवाई और सब कुछ फिरी करवा है स्वास्त मंत्री गवा है और फोटो गवा है दूसरा एपेलो के मालिक को मैंने कहा कि एक रुपिया बच्ची को नहीं लगना चाहिए आप नहीं लेंगे एपेलो के मालिक ने हमको साफ सब्दों में कहा कि एक भी रुपिया हम बच्चीों को बचाने में नहीं लेंगे जब तक पप्पू यादब नहीं गए थे तब तक DM और S.P. यहाँ पर कोई कंसस नहीं था और पप्पू यादब के आने के बाद उनको लगा कि नहीं पप्पू यादब आगे तब एक दिन के बाद यहाँ से वो पतना बेजते हैं तो यह लड़ाई पप्पू यादब ने सुरू की और मैं सज कह रहा हूँ कि राजकिसोर राय अजसे 10 साल 12 साल पहले जब हम लोग तल नहीं थे तो वो हम लोगों के गटबंधन में कहीं न कहीं हिस्सा हुआ करता था और मैं यह जानने के बाद कि राजकिसोर राय का वो बेटा है तब मैं उसके खिलाब कारवाई की यह हिम्मत इस दुनिया में सिर्फ पपू यादब को हो सकती है और आज भी कल भी हमारा प्रोटेस्ट था इस बच्ची की जलाने वाला और कल भी बिहार बंद है बी एन कॉलेज राजगीर में बलतकार हुए मैं चुनोती देता हूँ उन लोगों को जो लोग समाज को हलके में लेते हैं बेटियों को जाती पे लेते हैं बेटी जाती नहीं हो सकती इसी सहर में कई बेटियों का बलतकार हुआ उसमें सिर्फ पपू यादबाए बेटियों को जातीयों को मुल्याकन मत करिये राजगीर में जब बलतकार हुए थे तो अकेला आज तक पपू यादबाए और मैंने कहा कि जो लोग ऐसे बलतकारियों को मार देगा सजा देगा मैं उसको इनाम दूँगा जुलाई में छात्रों की मौत को लेकर आकोषित विद्याति परिसद की च्छात्राओं ने MSKB में रोश्पुन परदर्सन किया अखिल भारती बिद्यार्थी परिशत के तत्वा वधान में MSKB के कॉलेंस की में गेट पर छात्रों द्वारा अयापुर की युवती को जला कर मार देने की वोध में सरकार के खिलाफ जम कर प्रदर्शन किया गया इस दोरान चात्रों ने परसासन मोदाबाद के नारे भी लगाए चात्रों ने कहा कि जिले के अप्रादी बेलगान हो रही है पुरी इन पर अंकुष लगाने में विफ़ा साबित हो रही है कहीं न कहीं हम लोगों के सुन्दे को मिलता है जब भी अकवान सुबह सुबह उठके देखो तो कहीं न कहीं किसी जदा पर लड़कियों के साथ अत्या चार हो रहा है आखिर कब तक हम इस जूम को सहते रहेंगे कब तक लड़की अपने आपको सुरक्षित नासूस करती र हम लड़कियों को सुरक्षित रहने के लिए बेवस्ता की जा रही है इतने सारे पर लड़कियों को सुरक्षित रहने के लिए बेवस्ता की जा रही है इतने सारे पर लड़कियों को सुरक्षित रहने के लिए बेवस्ता की जा रही है इतने सारे पर लड़कियों को सुरक तो आयापुर में बट्टी के खासुआ उसके आरोटी के बनान करें और क्या मन करें लिए जिन्दा लड़की को चला है हथारी के असमानपुर में हुई हत्या कांड के आरोपी की गिरफ्तारी के लिए मिर्ता के परिजनों का आम्रन अंश्रन बुद्वार को दूसरे दिन भी जारी रहा हत्या में अपराजियों के गिरफ्तारी नहीं होने के खिलाब मिर्ता के परिजनों का अंश्रन तीसरे दिन भी जारी है परिजनों का आरोप है कि हत्ता के आरोपी खुलेयान घुम रहे हैं लेकिन पुलीस गिरफ्तार नहीं कर गई हैं अंसम कारिवों ने कहा कि तीन दिनों से हम लोग अंसम पर बैठे हैं, लेकिन किसी ने अब तक संग्यान नहीं लिया, जब तक आरोप्पों के गिरफतारी नहीं की जाएगी, तब तक आंधोलन जारी दाएगा. अपने विविन मांगो को लेकर जीविका केरेट संग के सदस्यों ने समानाले में धरना दिया, समानाले में बिहार परदेस जीविका केरेट संग ने अपनी मांगो को लेकर एक दिवसी धरना दिया, जीविका केरेट संग का आरोप्पे की सरकार लागातार हम लोगों की को अंदेखी कर रही है जीविका करेट संग में मुख्य रूप से सभी करेटों को जीविका की ओर से निप्ति पत्र पहचान पत्र और निधाइड ड्रेस मिलने मांदे कंट्रिबूशन सिस्टम पर अवेलम रोक लगाने तथा मांदे का भुकता नियमित और बैंक खात में हो जीविका की सबसे बड़ी महतुकांची प्रियोजना है और इसमें जो काम करने वाले लोग है आज 1200-1500 पर काम करने वाले लोग अगर इसका विरोध करते हैं तो से काम से हटाने की धंके जिजाकी है जो पूरी तरह से और शंबैदानिक है बारती लोगतंत्र की हत्या है लोगतंत्रिक दवस्ता में शब को अपनी मांग को रखने का दिकार है और इसी के तवह हम अपनी मांगों को शरकार तक पुरी करें अगर हमारी मांगे शरकार पूरी नहीं करती है तो इस बार बिहार म को जीवी का मानव शिंख्रा का पहिश्कार करेंगे वक्त शो लाइक छोट से देखा लेते हैं छोटा सप्रिंग तुप्ता का बने रही हमारे साथ देखते रहें सिटी नीव जुम्बुजा फर्पूर आपके शहर में खुल गया है किंडर मोशन डांस एंड एक्टिबिटीज क्लासेज जिसमें इंडिया के फेमस कुरियोगराफर द्वारा परसिक्षित डांस स्टीचर बच्चों को डिफ्रेंस फॉर्म में डांस सिखाते हैं जैसे बॉलीबुड ही पॉप कंटेंप्रडी क्राफ्ट विविन तरह की प्रेंटिंग्स और ब्रेंड डेवलप्मेंट से रिलेटेड अक्टिबिटीज सिखाये जाते हैं एकडमी में एस ग्रूप बॉइस के लिए दो साल से बारा साल एवं गर्ल्स के लिए दो साल से अठारा साल थक है हमारा पता है नियर होटल प्रेंटिंगी आइपैड दुनिया में चले गए हैं इंड़मोशन में इस एंटारी अधिन प्रेंटिंग्स किया जाता है इसमें दो तरह की चीजों पर हम फोकस करते हैं एक है फिजिकल फिप्लेस और दूसरा है ग्रेंड डवलप्मेंट तो फिजिकल फिप्में सामीं तो यहां पर हम एक तरह से लर्निंग विट्पान भी कहा जाते हैं मुझदफरपुर की शान और अपने कलाकृतियों से बॉलिवुट के स्टारों में अपनी पहचान बना चुका बाबा की दुकान लेठी भंडार पिछले 50 वर्सों से आपके पसंद का खयाल रखती है जैमाला सेट ला के फैंसी आइटम कुशर कारिगेरद्वारा निर्वित कराई जाती है। इसके अलावा चूरा सेट, कंप्यूटर चूरा, कुंदन चूरा, वाटर प्रूफ चूरा, शुंदरी तीन बुंदिया, बंग बंगरी, हिंगलू, पात चूरा, जंगली चूरा का भी निर्मान अपनी कारीगर द्वारा कराती है यही नहीं, लाह से बनी, कान का टॉप्स, रिंग, नत, गला का हार, मांग टी का, पिन, पिन स्टैंड, हाथी, बिछ्या, ग्लास, करा भी बनाती है तो एक बार हमारे यहां अवर्श्य पधारे, बाबा की दुकान, लह्टी भंदार, इसलामपुर, मुजपरपुर हमारा कॉंटेक नंबर है 930862044 जो है न बहुरानी सेट है, जैसे की है कुंदन सेट है, और जैसे की हम लोग जो डिजाइन जो है, सेलेक्ट करते हैं जो लगन के उपर, लगन के उपर जो है, जैसे की कस्ट्रमबर का 24 देखते हम लोग है, उसी टाइप से हम लोग जो है, माल तयार करते हैं, और कलर है, मे अब आपको काम्याबी की रह दिखाएगा उत्तर बिहार का अग्रणी कोचिंग सलस्थान जी हाँ यानि की जीनियस क्लासेज देश के कोने कोने से चुनकर आपके शहर मुझज़फरपूर में जीनियस क्लासेज लेकर आया है अनुभवी शिक्षकों की एक ऐसी टीम जिसने सवारा है हजारों लोगों का केरियर जीनियस क्लासेज लेकर आया है 7th, 8th, 9th और 10th क्लास के स्टूरेंट्स के लिए टैलेंट सर्च एक्जाम अवाटकम स्कॉलर्शिप प्रोग्राम और हमारे यंग टैलेंट प्रोमोशनल प्रोग्राम का हिस्सा बनते हैं तो आपके लिए है धेर सारे प्राइज़ रजिस्टर कीजिए जीनियस टैलेंट सर्च एक्जाम अवाटकम स्कॉलर्शिप के लिए जिसके एक्जामिनेशन सेंटर्स होंगे मजफरपूर, सीतामडी और समस्तिपूर में जिसके अंतरगत अगर आप फर्स्ट आते हैं तो आपके लिए है फर्स्ट प्राइज में लैप्टॉप, सेकेंड आते हैं तो सेकेंड प्राइज में है टेबलेट, थर्ड प्राइज है बाइसिकल और फोर्थ प्राइज है बुक्स, तो जल्दी कीजिए और जीनियस टाल कीजिए ऑनलाइन www.geniusclass.in पे तो आज ही विजिट कीजिए Genius Classes Bank of India के ऊपर पंकज मार्केट सरहियंगर्ज मुजफरपूर या फिर आप हमारे दूसरे ब्रांच में विजिट कर सकते हैं मिठन पूरा चौक, मुजफरपूर या फिर विजिट कर सकते हैं www.geniusclass.in पे या आप हमें एमेल भी कर सकते हैं हमारी एमेल आइडी है info at the red geniusclass.in हम पढ़ाते नहीं हम बच्चों में विश्वास जगाते हैं इस स्कूल में प्रतेएक विशेयों के लिए अनुभरी सिक्षकों का समूँ है विद्यार्थियों को अलग से ट्यूशन पढ़ने की आवश्यकता बिलकुल नहीं है बच्चों को प्रतेएक विशेयों के लिए अलग से अतिरिक्त कक्षाइं दी जाती है साइन्स और कम्प्यूटर लैब के व्यवस्था के साथ उत्तम खेल कूद के लिए बरासा कैंपस भी है नर्सरी के बच्चों को खेल कूद की विधी से पढ़ाई जाती है केंद्रिये माध्यमिक सिक्षा बोड पर आधारित पाठिक्रम से कक्षा प्ले हाउस वर नर्सरी से अस्टम वर्ग तक ये नामांकन प्रारम है तो नामांकन के लिए तुरन संपर करे हमारा पता है क्राइस जियोती इंटरनेशनल स्कूल धर्मोदय अस्थली माधोपुरसुस्ता मुजफरपुर आर कॉंटेक्ट नामबस आर 7463-884603-900-6877-392-853985-7777 तो ने जोइन किया क्राइस जियोती स्कूल को और यहां के बिवस्ता यहां के पैरेंट्स सारे लोग उड़ी तरह से बच्चों की पढ़ाएं के पुर्टे क्यारलेस थे मैंने उन्हें जाकर करने की प्रोसेस किया और इस बिवस्ता को वदलने के लिए मैं हर संपर प्यास करती हूँ जहां तक हो पाएगा मैं इसे आगे बढ़ाऊंगी से आगे बढ़ाना ही मेरा कटब्य है जोड़ा के दामन मेरा काहां तो चली गई तो ना मिली मुझे यद तेरी रह गई प्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आए बरते हंगली ख़बरों के ओर क्याब और नर्सी को लेकर 21 दिसंबर को अहुत बिहार बंद को सफल बनाने के लिए राज़त के कारकरताओं ने जिला परसद मार्केट इस्थित कार्याले में बैठक की इस प्रकार सफल बनाए जाए इस पर भी चर्शा की गई पार्टी के त्रफ से अवान है इस तारीक को मशाज भूसका है हम लोग के जिला में मसरी से बंद कराने के लिए मिटिंग रखे हैं जे सांती कुन धंग से पूरे जिला में हम लोग बंद कराएंगे इस के लिए एक कार्श में लोग मानने बिदागी लोग को भी गठा किये हुए लोगी परखना सब्सक्राइब कराएं जिकान के में उध्यस रही एक इसको बंदी अपनी बीश को मसाज भूसके लिए आज का वहीं महानगर राजद की ओर से वसीम आहमद मुना के नत्रूत में बंद को लेकर वैपारियों से अपिल की गई कि वे 21 दिसंबर के बिहार बं कि अपिल की गई कल्यानी मोती जील एवं इस्टसन रोड के दुकानदारों से मिलकर उनसे बंद को सफल बनाने की अपिल की जी आज हम लोग का राश्टी जनता दल के दुआरा 21 तारीक को संपून विहार बंदी का जो अहवान है उसको ले करके हम लोग की तैयारी जो है ब और सब लोग से हाथ जोर के प्रारतना कर रहा है बिंती कर रहा है कि जो 21 तारीक का जो बंदी है उसमें सब ही लोग हम लोग का समथन करें हर परिवार से हर दुकंदार से हर समाज के लोग से हर जो है राजनीतिक संगठन जो है भाजपा छोड़ करके तमाम राजनीतिक करे कितलने. तो हमारे मोदी जी जिस तरीके से हम को रखता है कि एतने बरे जो रहे सुनते थे कि मदारी बाबा है, प्रयाज की मंदा चला गिया। भुल गाएं की प्रयाज की मत है लोग बेर साथ दूसर रुपिय की दो खरीद रहा है ये एक ऐसा मामदा आ गिया जो लोग जो है समझे उसमें हुजज गया है CAA, CAB, NRC ये हो गया अब इसी में हुजज गया है जो मेन मुद्धा था उसको जो हम लोग छोड़ देना पड़ा तो अपराद है चलम सीमा पर है बलतकार जो है चलम सीमा पर है जगातार आए दीन मुझपरपुर में क्राइम हो रहा है बलतकार हो रहा है जिससे लोग एनम सुरचित असुरचित है इसी तमाम मुद्ध को लेकर के राश्चिय जनता दर के दोवारा 21 दिसम्मर को संपुल बिहार बंदी का आवान किया गया है इसके लिए हम तमाम साहर में हम लोग निकिते हैं राज़त कार करता और आवान कियें और सभी लोग से हाथ जोर कर प्रातना कियें कि आप लोग ह जो हमारे परदान मंत्री का लोग को हमी लोग ने बनाए हैं और हमी लोग इनको जो है इस गर्दी से उतार करके जो गरीब गुर्वा को जो है चैन की रोटी का जो खिजाने का कार करेंगे खत्री महा सभा के द्वारा बुदवार को महिला महानगर जद्यू जिलाध्यक्ष राशी और ग्रामीन जद्यू महानगर अध्यक्ष बीना राय का अभिनंदन किया गया खत्री सभा द्वारा पुराने बाजार इस्थित मुनी देवी इसमिती भवन सभागार में जद्यू पहला परकोष्ट की महानगर अध्यक्ष रासी खत्री एवं ग्रामीन जिला ध्यक्ष वीना यादव को पद मिलने पर खत्री सभा एवं जिला जद्यू द्वारा समारों आउजितकर नागडिक अभिनंदन किया गया इस अफसर पर जदियुजिला ध्यक्ष रंजीत कुमार सहनी ने दोनों अध्यक्षों को अपनी और से बढ़ाई दी इनको महानगर अध्यक्ष बनाए गया क्या कहेंगे महिला को सम्मान दिया गया है हाँ हमारे सरकार तो पहले से भी महिला के हर तिष्टी कोन से राजितिक सैचिनिक सभी चीज में जो आरच्छन से लेकर हर तिष्टी कोन से 50% का हमारे पाटी में आरच्छन भी है महिलाओं को सम्मान देने का और जिस हिसाबस हमारे निता ने बिना यादव जी राशी खत्री जी पर जो जवाब दही पाटी ने देने का काम किया है उस पर पूरे विश्वास के साथ वो लो उतरेंगे और पाटी के लिए काम करेंगे और हमें विश्वास है पुन विश्वास है कि ये लोग महिला को जारू करने का भी काम करेंगे वही महिला पर कोष्ट की महानगर अध्यक्ष को पद पर चेयन को लेकर राश्ची खत्री ने कहा कि महिलाई राजनिती में आए यह मुख्य मंद्री नितीश कुमार का सपना है हम सब महिलाओं को एक साथ जोट होकर अपने बिहार के लिए बढ़िया से बढ़िया कादम उठाएंगे यही हमारा आज का वो है पुदेश है सबसे पहले मैं तो लिणार के लोग के लिए मुखमत्री स्री नितीश कुमार जी और राश्चवा सांसंस आदर्नी आर्सपी सर जी को और परदेश अध्यक्षे आदर्नी बसिच नायन सिंग डाला जी को मैं अपने महिलाओं के तरफ से और पाटी के तरफ से हाथी का भी नंदन और श्वागत करती हूं कि हमको उस लैक समझे और जिला अध्यक्ष का महिला पर कुष्ट के जिला अध्यक्ष का काविल समझे जो हमारे बिहार में जो महिलाओं पर लर्कियों पर अत्यचार हो रहे है तो हमारे मानिये मुख मंदरी जी के तरफ से इस पर कोई यह नहीं है कि कोई करॉप्शन का यह नहीं करते हैं अभी जो यह हुआ है जो लर्की पर जो हुआ है जलाया गया है उसको तुरंट उस पर कर कि गई हैं और उसको जेल हो गया है और जेल भी चला गया हुआ है 25 दिसमबर को पढ़ रहे क्रिस्मस को लेकर चर्च में साफ सफाई के साथ क्रिस्मस की तैयारी को लेकर नगर निगम दोरा गौशाला रोडिस्थित चर्च की साफ सफाई की जा रही है सफाई के दोरा निगम के कर्मशारियों में चर्च परिसर की पूरी सफाई की इसके इलाबे चर्च के बाहर सरक तथा नाले की भी सफाई की सफाई अभ्यान अस्थानी वाड़ पाशद इकबाल कुरेसी के निगराने में की जा रही थी वाड पाशर नहीं बताया कि 25 दिसंबर से पहले चर्च की सफाई पूरी करी जाएगी जम्मो काश्मिर में हो रही बर्फ बारी के कारण मुझदफरपुर और आसपास की जीलों में कराके की ठंड परने लगी है इससे आमजन जीवन प्रभावित हो रहा है अचानक बदले मौसम से हवा में कनकनी बहद बढ़ गई है तेज बरफिली पचिया हवा से लगता है कि शरीर को छिद देगी तापमान में अभी महज एक डिगडी की गिरावट दर्ज की गई है जो अगले कुछ दिनों से और नीचे जाएगी ठंड को लेकर लोग अब विन हीटर और अलाव का सहारा ले रहे हैं धूप पूरी तरह से गायब हो गई है इसी के साथ पच्छिया हवा लोगों को कपकपाने में लगी है लग रहा है कि हम अचानक पहारी इलाके में आ रहे हैं और बरफ़ाली हवा तेजी से गुज़र रही हो पूर्वत्तर में हो रही भारी बरफ़ारी का असरब उत्तर भीहार में भी दिखने लगा है भारी सीट लहर सुरू हो चुकी है तेमपरेचर में पांच दिवी से ज्यादा की कमी देखने को मिली है जो मौसम भी भाग के अनुसार अगे और भी रही थी देखिए दो दिन पहले तक जहां धूब खिली हुई थी अब पूरी तरीके से सीट लहर का पलकोप सुरू हो चुका है लोग अपने स्वेटर और मुखलर निकाल चुके हैं पूरी तरीके से ठंड अब चड़म पे है यह सीट लहर आगे और जाड़ी रहेगी तापमांग में भारी गिराब वहशाली इंस्टूट और रूरल मनेजमेंट कॉलिज में बुधवार को फार्नल एर के चात्रों ने समारोफ आयोजित कर विदाई दी और वही नए सत्र के चात्रों का स्वागत किया गया बुधवार को मिर्णपुड़ा चौक इस्थित वैशाली इंस्टूट और बिजनेस और रूरल मनेजमेंट कॉलिज में फेशर और फेर्वेल का आयोजिन किया गया इस आयोजिन को संगम 3.0 का नाम दिया गया कारक्रम की शुरुवात में पुर्वर्ति चात्र चात्राओं के द्वारा तई रंगारम का भी आयोजिन किया गया वही फेशर चात्र चात्राओं के द्वारा नीर्थ और संगीत के कारक्रम ने दर्शकों को मंत्र मुक्त कर दिया इन कारकरम में BBA, BCA और MBA के प्रथम समिस्टर में नामंकित छात्रों के फ्रेशर पार्टी एवं फाइनल येर के छात्रों के लिए फ्रेवल पार्टी कारकरम संस्था के प्रोफेशर डॉक्टर मोना लिसा तथा छात्र उत्पल मंदा की निर्देशन में किया गया पुर्ण कीजेशिति गंडगो पंबिनि पूरी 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 कृते जया जल्वने मगी शादुर भर्ते ने तुंट्य का कंदे नीशै लगते सुट्रम ना खर्षिगी द्वर्द ना खर्षिगी धूर्मुत भर्षी भर्षवते पुवन पोशी निश वुपर पोशी तुल्म शोशी निपोश रखे तन जामी रोशी निदी सुखा पोशी तुर्म अधर शोशी दिर्दो सुखे जल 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 घीन मंगी शासूर बंदी निया का बंदी निशेई लस्ते पुवन खुवन विदी निशेटा का बंदी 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 तुर्दा का बंदी निशेटा का बंद आज बच्चों का फ्रेशर्स और फियरवेल दोनों और गिनाइस हो रहा है फ्रेशर्स जो हमारे नए बच्चे आते हैं वो इन्वार्मेंट के साथ एक्यूप हो जाए उनकी इसनालिटी डेवलेपमेंट हो जो एक स्टेज फियर है वो खतम हो इसके लिए हम लोग फ्रेशर्स पार्टी करते हैं और फियरवेल पार्टी जो जाते हुए बच्चे हैं हमारे उनको एक विदाई समारो देते हैं ताकि वो अपने आने वाले जीवन में अच्छा कर सके इसके लिए सारे जुनियर को मैं थैंक्स कहना चाहूंगा आज के लिए बसे पाहिं कल फिरी में लेंगे कुछ नए खबरों के साहत अब तक आप मुझे और मेरी पूरी नीश्ट्रीम को दीजिए इजाजत नमस्कार कर दो झाल झाल